हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब? I hope अच्छे होंगे और अच्छे बने रहना। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने YouTube channel के Subscriber hide kese kare. जी हाँ दोस्तों, ये प्रॉब्लम तो छोटी सी है लेकिन इसका बेनिफिट बहुत बड़ा है, या ये बोल लो कि इसका एक फ़ायदा नहीं, इसके अनेक फ़ायदा हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि मैंने भी अपने चैनल के Subscriber hide कर रखे हैं। इससे हमारे व्यूअर्स और ऑडियंस पर कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ता। मैंने ही नहीं बल्कि बड़े-बड़े क्रिएटर्स ने भी अपने चैनल के Subscriber hide कर रखे हैं। सपोज़ आपके चैनल के 1 मिलियन Subscriber हैं लेकिन व्यूज़ थ्री के या फोर के ही आते हैं, तो इससे आपके व्यूअर्स पर इफ़ेक्ट पड़ सकता है। तो लोग डिसाइड करते हैं कि वो अपने चैनल के Subscriber hide कर दें। तो दोस्तों, जैसा कि आप समझ गए होंगे कि Subscriber hide करने का फ़ायदा ये भी है, लेकिन फ़ायदे तो और भी हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो, हम सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र में ओपन करेंगे, यूट्यूब को ओपन करेंगे। फिर हम वहाँ पर देखेंगे कि क्रोम ब्राउज़र को हम डेस्कटॉप साइड में ओपन करेंगे। फिर हम देखते हैं कि जो साइड में एक लोगो होता है, चैनल लोगो होता है, हम उस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद देखेंगे your channel पर क्लिक करेंगे। Your channel पर क्लिक करने के बाद यूट्यूब स्टूडियो है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, हम यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक करेंगे। यूट्यूब स्टूडियो पर क्लिक करने के बाद नीचे करेंगे, हम नीचे देखेंगे कि जो सेटिंग का ये जो आइकन होता है, हम उस पर क्लिक करेंगे और ये जो अपलोड के नीचे जो वो है ना ऑप्शन चैनल का, उसके बाद हम देखेंगे उसके साइड में एक एडवांस सेटिंग का ऑप्शन है, उसमें हम नीचे करेंगे तो हम देखेंगे सब्सक्राइबर काउंट। यदि हम इस पर क्लिक कर देंगे तो हमारे जो Subscriber हैं वो शो होने लग जाएंगे। यदि हम इस पर क्लिक नहीं करेंगे तो हमारे Subscriber किसी को शो नहीं होंगे। तो मैंने भी इस पर क्लिक नहीं कर रखा है, तो इसलिए मेरे Subscriber किसी को शो नहीं होते हैं।
I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और आप समझ गए होंगे कि Subscriber hide कैसे करते हैं। तो दोस्तों, आप मुझे Instagram पर फॉलो कर सकते हैं, मेरा यूज़र नेम है technicalbhai77. Thank you for watching this video and keep supporting.